बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। टेन टिप्स Single Parents के लिए। इस बात से हम बिल्कुल भी डिनाई नहीं कर सकते कि हमारे माशरे में Single Parents हैं। बहुत सारे घरों में Single Parents के बच्चे जो हैं वो पल बढ़ रहे हैं और हेल्थी पल बढ़ रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। उन दस चीज़ों को देख लेते हैं जिनके करने से Single Parents की लाइफ थोड़ी सी मज़ीद आसान हो सकती है। बच्चे और Single Parents दोनों मिल के एक पॉजिटिव अटैचमेंट एक दूसरे के साथ क्रिएट कर सकते हैं। सबसे पहला काम, बी योरसेल्फ। आपको किसी लेबल की ज़रूरत नहीं है। आप बहुत बाहिम्मत हैं, आप चैम्पियन हैं, आप वॉरियर हैं, आप ऐसी हैं, आप वैसे हैं, आपने सैक्रिफाइस किया ना, आप लोग कहते हैं और अच्छा भी लगता है, ईगो को स्ट्रोक भी करता है, अलबत्ता आप आप हैं। हम जब तक अपनी फैलिबिलिटी को एक्सेप्ट कर लें कि भाई हम इंसान हैं, हमारी ग्रोथ, हमारी माइंडसेट, हमारे स्पिरिट्स, हमारी हमारा दिल, हमारा ईमान का बढ़ना घटना, ये सारी चीज़ें नॉर्मल है, हमने इनके साथ ही चलना है। और बच्चों को कहना कि देखो अब हम दोनों टीम हैं, तो एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे और किसी को ये लेबल नहीं देना कि हिम्मत से ज़्यादा आगे बढ़ने की कोशिश करो। एक्सेलेंस एक अलग चीज़ है, लेकिन कुछ और बनना जो कि हम में हिम्मत नहीं है उस वक्त बनने की, या कुछ और किसी और को साबित करने की रेस नहीं है। Single parenting in itself काफ़ी मुश्किल काम है, इसलिए सबसे पहले अपने लिए आसानी करें, जस्ट बी योरसेल्फ। दूसरी चीज़ ये, डेवलप अ रूटीन। रूटीन इंतहाई ज़रूरी है क्योंकि जाहिर सी बात है Single Parents की सबसे पहली जो फ़िक्र होती है वो ये है कि हम बच्चों को एक सिक्योर माहौल दे सकें, और सिक्योर माहौल जो है वो रूटीन्स के साथ आता है। एक वक्त पे उठना, बैठना, खाना पीना, homework, outing activity, games, online gaming या बिल्कुल मीडिया से कट ऑफ, जो कुछ भी, जैसे भी आप अपने घर का माहौल बनाना चाह रहे हो, वो रूटीन बहुत ज़रूरी है। पॉइंट नंबर थ्री ये है कि इमोशनल रिकवरी आपकी प्रायोरिटी होनी चाहिए। Uh, मैंने एक Instagram पे बड़ा अच्छा लाइव किया था, वो एक Single पेरेंट थी, उन्होंने कहा कि मैंने बहुत महीने गुजार दिए सल्क करने में, अफसोस में, अफसरदगी में, और बार बार उन सारे वाक़यात को दोहराने में, लेकिन थोड़ा कुछ अरसे बाद मुझे एहसास हुआ कि सिवाय उस पोटैटो चिप्स की कंपनी को जिस जिनके मैं पोटैटो चिप्स खा खा के अपना वज़न गेन कर रही थी, किसी को फ़ायदा नहीं हो रहा, ना मुझे ना मेरे बच्चों को। तो लिहाजा मैंने कहा कि नहीं, ठीक है, हो गया जो होना था, गुजर गई सर से, अब जो आन पड़ी है अब उसको हमने संभालना है। चौथी चीज़ ये कि आप अपने कॉन्फिडेंस को फॉस्टर करें, यानी कि आपने अपने आप को हर वक्त ये नहीं बताते रहना कि आप, वैसे मेरा नहीं ख्याल कि Single Parents अपने आप को ये कहते रहते हैं कि मैं पावरलेस हूँ। Single Parents एक्चुअली अपने आप को ये बताते हैं कि ठीक है, मैंने जिम्मेदारी उठा ली है और मैं पावरलेस नहीं हूँ, मेरी इस्तिताअत में जो है मैं वो करूँगा या मैं वो करूँगी ताकि मैं अपने लिए और अपने बच्चों के लिए बेहतरी कर सकूँ। फिर उसके बाद पॉइंट नंबर फाइव जो है वो है मेक टाइम टू प्ले। छोटे बच्चे अगर हों तो जाहिर सी बात है उनकी कनेक्टिविटी और उनकी लव लैंग्वेज ये होती है कि उनके साथ खेलें, बल्कि बड़ों को भी अच्छा लगता है कि अगर उनके साथ उनके Parents वीडियो गेम्स खेल रहे हैं या अगर उनके Parents उनके साथ टाइम स्पेंड कर रहे हैं तो वो बड़ा पसंद करते हैं।
पॉइंट नंबर सिक्स ये है, सीक एंड एक्सेप्ट सपोर्ट। मतलब कि अगर वाकई में आपके वेल विशर्स हैं आपके इर्द गिर्द और आपको सपोर्ट देना चाहते हैं, मसलन के वालिदैन हो गए, बहन भाई हो गए, या फिर कोई इस तरह के को वर्कर्स हो गए, या इस तरह के फैमिलीज़ जो ख़ुद भी Single Parenting कर रही हैं, एक सपोर्ट नेटवर्क होना और पॉजिटिव और हम आहंग लोगों का सपोर्ट नेटवर्क होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि तुम हम चाहते हैं कि हमारे बच्चों को एक्सपोजर मिले, लेकिन अच्छा एक्सपोजर मिले। पॉइंट नंबर सेवन ये है कि हर वक्त एक्सेसिबल और अवेलेबल रहना। एक्सेसिबल और अवेलेबल किसके लिए रहना? एक्सेसिबल और अवेलेबल अपने लिए रहना, अपनी ग्रोथ के लिए रहना, अपनी फिजिकल हेल्थ के लिए रहना, यानी कि अपनी सेहत पे मुसलसल ध्यान देना और अपने बच्चों के लिए भी एक्सेसिबल और अवेलेबल रहना। हम बाज़ औक़ात हम सब जानते हैं, चाहे हम Single Parents हों चाहे हम Single Parents ना हो, हमारे रिलेशनशिप्स अगर काम ना कर रहे हो तो हम अपने आप को तकलीफ़ परेशानी से नम करने के लिए घंटों टीवी के सामने, घंटों सोशल मीडिया के सामने, घंटों किसी ऐसी एक्टिविटी में गुजार देते हैं, शॉपिंग में गुजार देते हैं, ताकि और फिर हम उसको कहते हैं कि हम रिटेल थेरेपी कर रहे हैं, शॉपिंग वाले जो लोग हैं। अलबत्ता नहीं, आप एक्सेसिबल नहीं हो अपनी थॉट प्रोसेस को, आप अवेलेबल नहीं हो अपनी ग्रोथ को, और इसको जब हम काट देते हैं तो फिर हमारी रूटीन्स, हमारे मूड्स, हमारी सेहत, सब कुछ जो है वो ख़राब होनी शुरू होती है। और एक्सेस और अवेलेबल आपको होना चाहिए अपने बच्चों के साथ, अपने पीयर्स के साथ, उन लोगों के साथ जो कि आपको हमेशा अपलिफ्ट करते हैं। पॉइंट नंबर एट ये है कि collaborate with your kids. Single parenting की जो uh, एक अच्छी बात यह है वो ये है कि आप पेरेंट हो और आपकी और आपकी अथॉरिटी है, यानी कि आपने अगर सोचा है कि मैंने बच्चों को किसी ट्रिप पर लेके जाना है, या मैंने बच्चों को कोई कोर्स करवाना है, या मैंने बच्चों को कुछ करवाना है और आप ही फाइनेंशियली उसको सपोर्ट कर रहे हैं, तो लिहाजा you take the decision, you do your इस्तिखारा, और फिर उसके बाद माशाल्लाह आप वो स्टेप ले लेते हो। लेकिन उसके साथ साथ आप बच्चों से पूछते हो कि ये मैं आपके लिए बेहतर समझती हूँ, या ये मैं समझ रहा हूँ कि हमें ये कर लेना चाहिए, आपका क्या ख्याल है। बच्चे भी बड़े माशाल्लाह मैच्योर होते हैं, जल्दी जल्दी समझना शुरू कर देते हैं कि हम और हमारे पेरेंट जो है वो टीम है, और मिल के फ़ैसले लेने से एक तो मुशावरत का सुनने की सुनना पूरी होती है, दूसरा दिलों में मोहब्बत बढ़ती है। और पॉइंट नंबर नाइन ये है कि बच्चों के पर्सपेक्टिव से भी चीज़ों को देखें। देखें, जो Single Parents होते हैं ना, अक्सर वो ये कहते हैं कि देखो मैं तुम्हारे लिए इतना कुछ कर रहा हूँ, इतनी इतना कुछ कर रही हूँ, मैं थक गया हूँ, तो मेरी बात हर दफ़ा सुन लिया करो। हमारी एक्सपेक्टेशन बन जाती है कि क्योंकि हम अपने बच्चों का ख्याल रख रहे हैं तो बस बस सिर्फ हमारी सुनी जाए। आ, एक थोड़ा सा स्टेप बैक लेके हमें बच्चे का पॉइंट ऑफ व्यू देखने की ज़रूरत है। अब ये पॉइंट सारे Parents के लिए है, ये सिर्फ Single Parents के लिए नहीं, क्योंकि बात बच्चों की आ गई तो बच्चे तो आ, हर घर में होते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और ये ज़रूरी है कि हम बच्चों के पॉइंट ऑफ व्यू से चीज़ें देखें, फिर ही हमारी पॉइंट नंबर एट जो मैंने कहा था कि कोलैबोरेशन बच्चों के साथ वो बेहतर हो सकेगी। और पॉइंट नंबर टेन अगेन ये सबके लिए आ, आ, हो सकता है कि री एस्टैब्लिश लास्टिंग कनेक्शंस। जब स्पेशली रिलेशनशिप्स टूटते हैं या ख़राब होते हैं तो हमारे कनेक्शंस ख़राब हो जाते हैं, और हमारा ज़रूरत हमें इस बात की है कि हम उन कनेक्शंस को इस्टेब्लिश करें, रिपेयर करें अपने रिलेशनशिप्स को, अपनी अपनी फैमिली टाइज़ को हम रीडिफाइन करें कि ठीक है, now as a family हमारा मकसद हयात क्या है, हमारी प्रायोरिटीज़ क्या हैं, हम किन चीज़ों पे इकट्ठे काम करना चाहते हैं, हमारे ज़िंदगी के हदफ क्या हैं और हम एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे और किस तरह से हम सपोर्ट एक दूसरे की बन सकते हैं। ये वो दस पॉइंट्स हैं जो कि हेल्प करेंगे इंशाअल्लाह Single Parents को अपनी इस जर्नी को थोड़ा सा इजी करने में। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला तमाम Parents और तमाम बच्चों को अपने हिफ्ज़ व अमान में फ़रमाए और हमें विज़डम अता फ़रमाए अपने रिश्तों को निभाने के लिए। आमीन। अस्सलामु अलैकुम।